मिर्ची का अचार तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, खाए होंगे, लेकिन आपने इस तरह से ना तो बनाए होंगे या ना तो कभी खाए होंगे। ये खाने में इतना टेस्टी है कि आपको खाने के स्वाद ही बढ़ा देगा। तो शुरू करते इसे बनाना।
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ adrak, hari mirch और Nimbu Ka Achar, जो खाने का स्वाद बढ़ा देगा। और ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने 100 ग्राम हरा मिर्च लिया और 100 ग्राम मैंने adrak लिया है और इसमें मैंने तीन नींबू डाला है और adrak का छिलका मैंने निकाल लिया था और उसके बाद तीनों को मैंने अच्छे से धो लिया था और धोने के बाद इसका जो पानी था अच्छे से मैंने पोंछ लिया था। बिल्कुल भी इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं रहना चाहिए। अगर थोड़ा बहुत भी इसमें पानी रहेगा या तो ये गीला रहेगा तो अचार हमारा ख़राब होने का डर रहेगा। तो बिल्कुल ही सुखा कर इसे काटे। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से सूख गया था तभी मैंने इसे काटा है। तो मैंने मिर्ची का दो भागों में काटा है, adrak को मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काटा है और नींबू को मैंने चार भागों में काटा और एक नींबू का मैंने इसमें रस निचोड़ कर डाल दिया है। इससे ये अचार है जो काफ़ी ज़्यादा testy बनता है। अगर आपके पास नींबू ना है तब adrak hari mirch का भी अचार बना सकते हैं और इसमें आप नींबू की जगह विनेगर भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो छोटे चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और इसमें मैं डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। और साइड में मैंने ही Nimbu का छिलका रखा है, उसे भी अचार के साथ मिलाकर रहने दूँगी। ये भी पक जाता है तो testy लगता है, आप इसे बिल्कुल भी ना फेंकें। तो नींबू, adrak और हरा मिर्च हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये अभी ठंडी है तो ये मार्केट में भी बहुत सस्ते दामों में मिलता है। तो आप ज़रूर से घर पर लाकर इस तरह से अचार बनाकर इसे साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और ये खाने में भी ये बहुत ज़्यादा testy लगता है। अगर आप इस तरह से नहीं बना है तो प्लीज़ आप एक बार ट्राई करके देखिए, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है और नींबू जैसे कब्जियत वगैरह हो जाता है तो आप उसे निकाल कर भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने तड़का पैन लिया है और उसमें मैं थोड़ा सा डालूँगी गोलकी और इसमें दो चम्मच मैं डालूँगी जीरा। और ये मसाला को पीस कर अगर डालिएगा अचार में तो वो काफ़ी ज़्यादा testy लगता है। इसमें मैंने दो चम्मच अजवाइन डाला है।
और इसको कच्चापन सिर्फ़ निकालना है, ना कि इसे भूंजना है ज़्यादा। अगर ज़्यादा भुंजा जाएगा तो कड़वा मसाला लगेगा और अचार में टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो थोड़ा सा मैं इसे नमी निकालने के लिए भूंज रही हूँ। तो यहाँ पर अच्छे से खुशबू आने लगी है हल्का हल्का तो गैस को मैं बंद कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सी जार, इसमें मैं मसालों को डाल देती हूँ और इसे बिल्कुल मैं फाइन पाउडर तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने मसालों को पीस लिया है, ये देखिए। तो अब मैं ये मसाला मिर्ची, अदरक और नींबू में मिला दूँगी। इससे ये मसाला से जो अचार है काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ये मसाला आप ज़रूर डालें। अजवाइन तो ऐसे भी हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये एक से दो दिन तक तैयार हो जाता है अचार और ये खाने में भी टेस्टी लगता है। थोड़ा सा नींबू और अदरक को पकने में टाइम लगता है, लेकिन मिर्ची का अचार आप एक से दो दिन में खा सकते हैं। तो इसे पंद्रह से बीस दिन धूप में आप रख दें और धूप में रखने के बाद ये अगर अच्छे से पक जाएगा तो अचार है जो लंबे समय तक चल टिकता है, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। कभी भी आप अचार निकाले तो गीले हाथों से ना निकाले, सूखे हाथ से ही निकाले। तो मैंने यहाँ पर डाला है एक चम्मच काला नमक और इसमें मैंने एक चम्मच सिन्हा नमक डाला है और सबको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो मैं एक शीशा के जार में रखूँगी, उसे मैंने पहले से ही सुखाकर और उसे अच्छे से पोंछ लिया है, बिल्कुल भी इसमें पानी वगैरह कुछ भी ना रहे। अगर शीशा का जार अच्छे से सूखा नहीं रहेगा तो अचार है जो ख़राब हो जाएगा। तो ये तो मैं इसमें डाल देती हूँ।
यहाँ पर मैंने जार के अंदर सारे अचार को डाल दिया है। अब मैं इसे पंद्रह से बीस दिन तक धूप में रख दूँगी। इससे मसाला है जो अच्छे से पक जाएगा और मिर्ची, अदरक और नींबू में ये अंदर तक चला जाएगा। तो इससे ये खाने में भी टेस्टी लगेगा। आप चाहे तो एक से दो दिन में मिर्ची का अचार खा सकते हैं। अगर आप खा, अचार का शौकीन हैं तो एक बार मेरे तरीके से भी आप बना कर देखिए, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करना ना भूलें। फिर मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।